Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Hope you guys are doing well. तो आज हम डिस्कस करेंगे इंडियन हिस्ट्री से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो कि आपके प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं और आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल हैं। तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको खुद को चेक करना है कि आपके इन क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस सही होंगे व कितने गलत होंगे। तो इन क्वेश्चंस को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हो तो ज़रूर से हमारे चैनल Letsprepare को Subscribe करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बात करें हमारे क्वेश्चन नंबर 99 की। उपनिषद आर बुक्स ऑन, तो उपनिषद पुस्तकें हैं तो ये किसके ऊपर हैं? तो यह है फिलॉसफी यानी कि तत्व ज्ञान के ऊपर। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो बेसिकली अगर उपनिषदों की बात करें तो उपनिषदों की कुल संख्या कितनी होती है, ये वाला क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि उपनिषदों की कुल संख्या कितनी है, तो यह है 108। एक और क्वेश्चन बनता है उपनिषद से, अभी प्रीवियस एक स्टेट पीसीएस एग्जाम में पूछा गया था कि उपनिषद हिंदू धर्म के कौन से महत्वपूर्ण धर्म ग्रंथ हैं। तो आपको याद रखना है उपनिषद हिंदू धर्म के महत्वपूर्ण श्रुति धर्म ग्रंथ हैं, श्रुति धर्म ग्रंथ हैं। तो इन वाले पॉइंट्स को आपको नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 100, हु फाउंडेड पाटलिपुत्रा? तो किसने पाटलिपुत्र को स्थापित किया था? पाटलिपुत्र यानी कि पटना, आधुनिक पटना। तो ये किया था उदयन ने स्थापित। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। तो उदयन कौन था? तो उदयन की बात करें तो उदयन एक हर एक वंश का एक राजा था, हर एक वंश का राजा था। तो हर एक वंश की अगर बात करें तो हर एक वंश का संस्थापक कौन था? तो हर एक वंश का संस्थापक था बिंबिसार, बिंबिसार। तो बिंबिसार जो है वो मगध की राजगद्दी पर कब बैठा था? ये वाला क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो बिंबिसार मगध की राजगद्दी पर 544 ईसा पूर्व में मगध की राजगद्दी पर बैठा था। और इससे एक और क्वेश्चन निकलता है कि बिंबिसार कौन से धर्म का अनुयायी था? तो ये था बौद्ध धर्म का अनुयायी। बिंबिसार के ब-, बाद बैठा था अजात शत्रु, अजात शत्रु। और अजात शत्रु जो है वो अपने पिता यानी कि बिंबिसार की हत्या करके मगध की राजगद्दी पर बैठा था। और अजात शत्रु के बाद बैठा था उदयन, उदयन। उदयन भी अपने पिता यानी कि अग-, अजात शत्रु की हत्या करके ही मगध की राजगद्दी पर बैठा था। उदयन के बारे में दो प-, दो पॉइंट आपको नोट रखने हैं कि उदयन कब जो है वो राजगद्दी पर बैठा था, तो ये 461 ईसा पूर्व में राजगद्दी पर बैठा था। और उदयन जो है वो किस धर्म का अनुयायी था? तो उदयन जो है वो, उदयन जो था जैन धर्म का अनुयायी था। तो इन वाले पॉइंट्स को आपको नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, the first Buddhist council was held at, तो पहली बौद्ध परिषद आयोजित हुई थी तो बौद्ध परिषद से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस निकल कर आते हैं। तो बेसिकली आपको पहले पता होना चाहिए बौद्ध परिषद होती क्या है। तो बौद्ध परिषद मतलब बौद्ध सभा। तो बौद्ध सभा का आयोजन कब किया जाने लगा था? तो गौतम बुद्ध यानी कि महात्मा बुद्ध की जब मृत्यु हो गई थी तो उसके बाद उसके बाद जो है वो बौद्ध परिषद यानी कि बौद्ध सभा का आयोजन किया जाने लगा। तो ये क्यों किया जाने लगा? तो तो यहाँ पर जो है वो यहाँ पर बौद्ध धर्म से जुड़े विशेष लोगों को बुलाया जाता था बौद्ध परिषद में, और यहाँ पर चर्चा होती थी कि कैसे कैसे हम बौद्ध धर्म को और सुदृढ़ बनाएंगे। तो एक तो हो गया बौद्ध परिषद का ये पॉइंट आपको नोट रखना है कि क्यों बुलाई जाती थी। तो बौद्ध परिषद आयोजित होती थी तो पहली बौद्ध संगति यानी कि पहली बौद्ध परिषद कहाँ पर हुई थी आयोजित? तो ये हुई थी राजगृह में। ये वाला क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, यहाँ पर भी पूछा गया है। पहली बौद्ध परिषद आयोजित हुई थी राजगृह में। तो पहले तो आपको ये पॉइंट नोट रखना है कि कितनी बौद्ध परिषदें हुई थी। तो टोटल चार बौद्ध परिषदें हुई थी, बौद्ध सभाएं हुई थी। तो पहली, अगर पहले की बात करें, पहली बौद्ध सभा कहाँ पर हुई थी? तो ये राजगृह में हुई थी। और उस समय जो है वो राजा कौन था? राजा था अजात शत्रु, और उस समय अध्यक्ष थे महाकश्यप। सेकंड की बात करें, सेकंड बौद्ध सभा कहाँ पर आयोजित हुई थी? तो ये हुई थी वैशाली में। कहाँ पर? वैशाली में। और उस समय राजा थे कालाशोक और अध्यक्ष थे सवाकामी। अध्यक्ष यानी कि उस सभा के अध्यक्ष थे सवाकामी। थर्ड बौद्ध सभा की बात करें, थर्ड बौद्ध सभा हुई थी पाटलिपुत्र में। पाटलिपुत्र में ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि थर्ड बौद्ध संगति यानी कि थर्ड बौद्ध सभा कहाँ पर आयोजित हुई थी? पाटलिपुत्र में हुई थी। राजा कौन था? तो उस समय राजा था अशोक और अध्यक्ष था उस सभा का मोगलीपुत्र तिस्स। और अगर फोर्थ की बात करें, फोर्थ बौद्ध सभा जो है वो कुंडलवन में यानी कि कश्मीर में आयोजित हुई थी और कनिष्क उस समय राजा था और अध्यक्ष था वसुमित्र अश्वघोष। तो इन वाले पॉइंट्स को आपको नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 102 है। The last Mauryan emperor was, तो अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? तो अंतिम मौर्य सम्राट था बृहद्रथ। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर मौर्य वंश की बात करें तो मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो मौर्य वंश का संस्थापक था चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म 345 ईसा पूर्व में हुआ था और ये तीन सौ बाईस, 322 ईसा पूर्व में मगध की राजगद्दी पर बैठा। यह जैन धर्म का अनुयायी था और इसके गुरु का नाम था भद्रबाहु। भद्रबाहु। ये वाले सारे पॉइंट्स एग्जाम में पूछे गए हैं क्वेश्चन से। तो चंद्रगुप्त के बाद जो है वो बिंदुसार मगध की राजगद्दी पर बैठा था, बिंदुसार।
बिंदुसार के बाद जो है वो अशोक बैठा था। अशोक से दो तीन क्वेश्चंस निकल कर आते हैं। तो अशोक से तो हमने एक क्वेश्चन पीछे ही डिस्कस किया कि थर्ड बौद्ध संगति यानी कि थर्ड बौद्ध परिषद जो है वो अशोक के शासनकाल में हुई थी और उस समय जो है वो अध्यक्ष थे मोगलीपुत्र तिस्स और ये पाटलिपुत्र में आयोजित हुई थी थर्ड बौद्ध संगति। तो एक तो पॉइंट ये हो गया। सेकंड पॉइंट जो है वो आपको नोट रखना है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि भारत में शिलालेखों का प्रचलन सर्वप्रथम किसने किया था, तो ये किया था अशोक ने। भारत में शिलालेखों का प्रचलन सर्वप्रथम अशोक ने किया था। और अंतिम आपको पता चल गया कि अंतिम था बृहद्रथ। बृहद्रथ की हत्या कर दी थी इसके सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने और उसने मगध की राजगद्दी पर शुंग वंश की नींव डाली थी। और शुंग वंश की नींव मतलब कि बृहद्रथ को उसने कब हराया था या मारा था, तो एक सौ पिचासी ईसा पूर्व में। इस वाले पॉइंट को भी आपको नोट रखना है। तो बात करें हमारे अगले क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर हमारा 103 है, who was the founder of Puhar. तो पुहर का संस्थापक कौन था? तो ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। पुहर का संस्थापक था करिकला। करिकला, तो इसको जो है वो इसकी प्रोनाउंसिएशन हम करिकला भी कहते हैं इसको और करिकाल भी कहते हैं, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। करिकाल भी इसको ही कहते हैं और करिकला भी इसको ही कहते हैं। तो ये कौन था? तो ये जो है वो इसने कावेरी नदी के मुहाने पर, कावेरी नदी के मुहाने पर पुहार पतन, जिसको हम कावेरी पट्टनम भी कहते हैं, पुहार पतन की स्थापना की थी। तो पुहार पतन किसने स्थापना की थी, ये कहाँ पर लिखा गया है? तो ये संगम साहित्य में वर्णित है, संगम साहित्य में वर्णित है। तो करिकाल के बारे में आपको दो तीन पॉइंट्स नोट रखने हैं जो एग्जाम में पूछे गए हैं। तो एक तो पूछा गया है कि किस शासक को, किस शासक को जले हुए, जले हुए पैरों वाला, जले हुए पैरों वाला कहा जाता है। तो करिकाल को जले हुए पैरों वाला कहा जाता है। एक, एक तो पॉइंट आपको नोट ये रखना है। बाकी करिकाल जो है वो प्रारंभिक चोल शासकों में से था, तो इसका कभी-कभी शासन काल पूछ लिया जाता है, तो आपको नोट रखना है। यानी कि आप कह सकते हो अप्रोक्सीमेट जो है वो 190 ईस्वी के आसपास इसका शासनकाल था, 190 ईस्वी के आसपास इसका शासनकाल था। बात करें हमारे अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 104, मृच्छकटिका वॉज रिटन बाय। तो मृच्छकटिका किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये लिखी गई थी बाणभट्ट के द्वारा। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बाणभट्ट की बात करें तो बाणभट्ट जो है वो हर्ष, हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे, हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। और हर्षवर्धन की बात करें तो ये कौन थे? हर्षवर्धन जो है वो पुष्यभूति, पुष्यभूति या वर्धन वंश के, वर्धन वंश के एक राजा थे। तो इस वाले पॉइंट को आपको नोट रखना है। बाकी हर्षवर्धन से दो तीन क्वेश्चन निकल कर आते हैं हर्षवर्धन से। तो हर्षवर्धन को भारत का अंतिम हिंदू सम्राट कहा जाता है, एक तो पॉइंट आपको नोट रखना है।
बाकी हर्ष को एक और नाम से जाना जाता है, तो इसको जो है वो शिलादित्य, शिलादित्य नाम से भी जाना जाता है। इस वाले पॉइंट को भी आपको नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, question number 105, Amir Khusro was a famous court poet of. तो अमीर खुसरो किसके दरबारी कवि थे? तो ये थे अलाउद्दीन खिलजी के। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो अगर अलाउद्दीन खिलजी की बात करें तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ से पॉइंट्स निकल कर आते हैं दो तीन, जो कि बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं, जैसे कि अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली का सुल्तान कब बना? तो ये जो है वो दिल्ली का सुल्तान बाईस अक्टूबर, बाईस अक्टूबर बारह सौ छियानवे ईस्वी को बना था। एक तो ये पॉइंट आपको नोट रखना है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। बाकी एक और पूछा जाता है कि घोड़ा दागने, घोड़ा दागने और सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रथा की शुरुआत किसने की थी? तो घोड़ा दागने और सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रथा की शुरुआत की थी अलाउद्दीन खिलजी ने। बाकी एक और पूछा जाता है मूल्य नियंत्रण प्रणाली, मूल्य नियंत्रण प्रणाली को दृढ़ता से लागू किसने किया था? तो ये किया था अलाउद्दीन खिलजी ने ही। बाकी एक पॉइंट और है कि किसने जो है वो सिकंदर, सिकंदर ए सानी, सिकंदर ए सानी की उपाधि खुद को दी थी। तो ये अलाउद्दीन खिलजी ने खुद को दी थी, यानी कि ये खुद को द्वितीय सिकंदर कहता था। तो इन वाले पॉइंट्स को आपको नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, where is the famous Virupaksha temple located? तो प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर है? तो यह है हम्पी में। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, Bhakt Tukaram was a contemporary of which Mughal emperor? तो भक्त तुकाराम किस मुगल सम्राट के समकालीन थे? तो भक्त तुकाराम की बात कर ली जाए तो ये जहांगीर के समकालीन थे। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, जहांगीर के। तो जहांगीर जो है वो, जहांगीर से आपको दो तीन पॉइंट्स नोट रखने हैं। एक तो जहांगीर जो है वो, जहांगीर को सलीम के नाम से जाना जाता है, यानी कि इसका नाम बेसिकली समीर ही था। एक दो पॉइंट आपको और नोट रखने हैं सलीम यानी कि जहांगीर से, जैसे कि सबसे पहले तो जहांगीर किसका पुत्र था? तो जहांगीर जो है वो अकबर का पुत्र था। एक तो पॉइंट ये हो गया। जहांगीर जो है वो दिल्ली की गद्दी पर कब बैठा? तो ये 24 अक्टूबर 1605 ईस्वी को गद्दी पर बैठा था, दिल्ली की गद्दी पर बैठा था। और आपसे पूछा जाएगा, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि किस शासक को न्याय की जंजीर के लिए याद किया जाता है, न्याय की जंजीर के लिए याद किया जाता है, तो ये जहांगीर को याद किया जाता है। ये वाला पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक और क्वेश्चन निकल कर आता है कि किस राजा के शासनकाल को मुगल चित्रकला का स्वर्ण काल कहते हैं? तो किस राजा के शासनकाल को मुगल चित्रकला का स्वर्ण काल कहते हैं? तो ये जहांगीर के शासनकाल को ही मुगल चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। तो इस वाले पॉइंट को भी आपको नोट रखना है। बात करें हमारे अगले क्वेश्चन की, Where is the mausoleum of Sher Shah? तो शेरशाह का मकबरा यानी कि टॉम्ब कहाँ पर है? तो शेरशाह का मकबरा है सासाराम में। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो अगर सासाराम की बात कर ली जाए तो सासाराम बेसिकली किस स्टेट में है, वर्तमान किस स्टेट में है? तो यह है बिहार के स्टेट में, बिहार के स्टेट में। और ये जो है वो एक अष्टभुजीय, अष्टभुजीय मकबरा है। ये वाला पॉइंट आपको नोट रखना है। और इसकी एक खासियत है, सासाराम मकबरे की एक खासियत है कि ये जो है वो हिंद तथा ईरानी वास्तुकला के समन्वय का प्रथम एग्जाम्पल है। हिंद तथा ईरानी, ईरानी वास्तुकला का के समन्वय का प्रथम एग्जाम्पल है। तो इन वाले पॉइंट्स को आपको नोट रखना है। बाकी शेरशाह के बारे में बहुत से क्वेश्चंस निकल कर आते हैं, जैसे कि शेरशाह ने कब पाटलिपुत्र को पटना के नाम से पुनः स्थापित किया? तो 1541 ईस्वी में इसने जो है वो पाटलिपुत्र का नाम बदलकर पटना का नाम रख दिया था। एक तो पॉइंट ये हो गया। बाकी एक, एक और क्वेश्चन निकल कर आता है कि जीटी रोड, जीटी रोड यानी कि ग्रैंड ट्रंक रोड की मरम्मत किसने करवाई थी? तो ये शेरशाह ने ही करवाई थी। एक और क्वेश्चन निकल कर आता है कि डाक प्रथा, डाक प्रथा का प्रचलन सर्वप्रथम किसने किया था? तो ये जो है वो शेरशाह के समय प्रथम बार जो है वो इसका प्रचलन हुआ था डाक प्रथा का। तो इन वाले पॉइंट्स को आपको नोट रखना है। बात करें हमारे अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 109, who was called Chanakya of Maratha politics? तो किसे मराठा राजकरण का चाणक्य कहा जाता है? तो किसे जो है वो मराठा राजकरण का चाणक्य कहा जाता है? तो ये कहा जाता है नाना फडणवीस को। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 10 है, the successor of Maharaja Ranjit Singh was. तो महाराजा रणजीत सिंह के वारिस कौन थे, यानी कि महाराजा रणजीत सिंह का पुत्र कौन था? तो ये था खड़क सिंह। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो महाराजा रणजीत सिंह से बहुत सारे क्वेश्चंस निकल कर आते हैं, तो आपको सिंपली ध्यान रखना है। तो जैसे रणजीत सिंह का जन्म कब हुआ था? तो 1780 ईस्वी में जो है वो इनका जन्म हुआ था। ये वाला क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। फिर एक और क्वेश्चन निकल, निकल कर आता है कि महाराजा रणजीत सिंह ने, रणजीत सिंह की कितनी राजधानियां थी? तो इनकी बेसिकली इनके साम्राज्य की दो राजधानियां थी। ये तो एक तो पॉइंट ये हो गया। तो दो राजधानियां कौन-कौन सी थी? एक थी राजनीतिक, एक थी राजनीतिक राजधानी और एक थी धार्मिक राजधानी। तो आपसे पूछा जाएगा कि राजनीतिक राजधानी कौन सी थी? तो राजनीतिक थी लाहौर, राजनीतिक थी लाहौर। और धार्मिक कौन सी थी? तो ऑब्वियसली अमृतसर होगा, धार्मिक थी अमृतसर। तो इन वाले पॉइंट्स को आपको नोट रखना है। बाकी एक और क्वेश्चन निकल कर आता है महाराजा रणजीत सिंह से कि अमृतसर की संधि, आपने सुना होगा बहुत बार ये क्वेश्चन, अमृतसर की संधि किन के मध्य हुई थी और कब हुई थी? तो आपको याद रखना है अमृतसर की संधि 1809 ईस्वी में हुई थी और किन किन के बीच में हुई थी?
एक तो चार्ल्स मेटकॉफ, चार्ल्स मेटकॉफ और महाराजा रणजीत सिंह के बीच में ये हुई थी। तो इस वाले पॉइंट को आपको नोट रखना है। महाराजा रणजीत सिंह की मृत्यु कब हुई थी? अठारह सौ उनतालीस में इनकी मृत्यु हो गई थी। तो इन सारे पॉइंट्स को आपको अच्छी तरह नोट रखना है। तो गाइज यहाँ पर हमने इंडियन हिस्ट्री से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो जरूर से वीडियो को अपने भाई बहनों के साथ शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। मिलेंगे अगली वीडियो में। Till then take care.